Welcome back to safety skill channel. आशा करता हूँ दोस्तों आप सेफ और हेल्दी होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा टॉपिक है life saving rules. तो life saving rules क्या होता है और इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसे क्यों फॉलो करना ज़रूरी है और इनमें कौन-कौन से रूल्स आते हैं, ये सारे टॉपिक्स को इस वीडियो में कवर किया गया है। लाइफ सेविंग रूल का नाम आपने ज़रूर सुना होगा अपनी कंपनी में भी। आई थिंक आप अवेयर होंगे थोड़ा मोड़ा, अगर आप एकदम अवेयर नहीं है तो भी आपको यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन से लेके वाइड इन्फॉर्मेशन, जो लाइफ सेविंग रूल से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी है। तो चलिए बिना टाइम गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स आपके मोबाइल पर मिले। तो लाइफ सेविंग रूल्स क्या होता है हर कंपनी में, आ, सबसे पहले मैं ये क्लियर कर दूँ इसमें कि लाइफ सेविंग रूल्स और पॉलिसी और एंड प्रिंसिपल ये दो अलग चीज़ है, ठीक है। पॉलिसी एंड प्रिंसिपल एक साथ चलते हैं, वो अलग चीज़ है, और लाइफ सेविंग रूल एक अलग चीज़ है, ठीक है। Policy and principle purely management से रिलेटेड है, ये मैनेजमेंट बनाती है किसी भी कंपनी को चलाने के लिए, right. But life saving rules ये कंपनी टू कंपनी वेरी करती है, ठीक है। जो ये कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं जो पेट्रोलियम कंपनी में अगर आ, कुछ लाइफ सेविंग रूल्स हैं तो ज़रूरी नहीं है कि same life saving rules steel plant में भी अप्लाई होंगे, ओके। अगर कुछ life saving rule steel plant में है तो ज़रूरी नहीं है कि वो कंस्ट्रक्शन कंपनी में अप्लाई होंगे, ओके। सो हर जगह अलग अलग जॉब है और हर जगह अलग अलग लाइफ सेविंग रूल्स हैं, ठीक है। तो ये एक ऐसा सेट ऑफ रूल्स है जिसको फॉलो करके आप अपने साथ साथ अपने अपना तो ज़िंदगी बचा ही सकते हैं, अपने आप को तो सेव कर ही सकते हैं, उसके साथ ही साथ आप दूसरे की भी लाइफ को सेव कर सकते हैं, ओके। सो मीन्स अगर इसके अपोजिट हम बात करें कि अगर आप इसे ब्रेक करते हैं तो आप अपने साथ साथ अपने आसपास जो भी लोग हैं जो काम कर रहे हैं, इंगेज है आपके साथ, उसे भी आप खतरे में डालते हैं, ठीक है। अगर आप इसे फॉलो करेंगे तो अपने साथ अपने साथ साथ जो आपके साथ काम करने वाले लोग उन्हें भी आप बचा सकते हैं, और अगर आप इसे ब्रेक करते हैं तो अपने खुद के साथ दूसरे को भी खतरे में डाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे टोटल 21 लाइफ सेविंग रूल्स को ऐड किया हूँ, ठीक है। तो आप सोचेंगे क्या 21 रूल्स होते हैं लाइफ सेविंग रूल्स में? नो, हर कंपनी में कुछ सेट होते हैं, जैसे कहीं 5 लाइफ सेविंग रूल्स होते हैं, कहीं 7 होते हैं, कहीं 9 होते हैं, कहीं 11, कहीं 12, कोई भी नंबर हो सकता है, ठीक है। वो 10 भी हो सकता है, 12 भी हो सकता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सारे लाइफ सेविंग रूल्स को ऐड किया है, ठीक है। मीन्स सारे कंपनी में जो भी लाइफ सेविंग रूल्स को फॉलो किया जाता है वो मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है ताकि हर लोगों को इससे इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए हम लोग वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। और सबसे पहले आते हैं फर्स्ट पॉइंट पे, जो है नो परमिट नो जॉब। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि विदाउट परमिट कोई भी काम प्लांट में नहीं किया जा सकता है। अगर आप इसे ब्रेक करते हैं तो क्या हो सकता है?
आप खुद खतरे में आ सकते हैं और अपने साथ जो भी आपके साथ काम कर रहे हैं उन्हें भी आप खतरे में डाल सकते हैं, ठीक है। और ये भी बताता हूँ इसके साथ ही साथ कि जो company है, जो company है जिस company में आप काम कर रहे हैं उस company में अगर कोई life saving rules है और अगर आप उसे ब्रेक करते हैं तो company उसके लिए बहुत ही स्ट्रिक्ट सज़ा रखती है, ठीक है, बहुत स्ट्रिक्ट। कहने का मतलब कि आपका गेट पास भी ब्लॉक हो सकता है, आपको वहाँ पर दोबारा कभी जॉब करने नहीं मिलेगा, ठीक है। मीन्स ये इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसका कंसिक्वेंस बहुत ही सीवियर है, इसलिए इसे कभी भी ब्रेक नहीं करना है, क्योंकि इसके साथ ही साथ अगर आप इसे ब्रेक करते हैं तो पूरा प्लांट खतरे में आ सकता है, ठीक है। किसी का जान जाना company के अंदर ये बहुत बड़ा मुद्दा है, इसलिए कोई भी company इसे बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो करती है और अगर कोई इसे ब्रेक करता है तो उसके साथ बहुत ही उसे कड़ी सज़ा दी जाती है और उसे company से निकाला भी जा सकता है। ओके, सो ये सारे रूल्स के साथ इंक्लूडेड है, ठीक है। कोई भी रूल अगर आप ब्रेक करते हैं तो जो कंसिक्वेंस है वो बहुत ही हाई है, इसलिए किसी भी रूल को बहुत सोच समझ के तोड़िएगा, ठीक है, आपका जॉब भी जा सकता है। तो चलिए हम लोग सेकंड पॉइंट पे आते हैं, no smoking no naked fire. ये कहाँ पर होता है? ये खास करके पेट्रोलियम या केमिकल प्लांट में एकदम स्ट्रिक्टली होता है ये। Third, avoid man versus machine interface. Man versus machine interface किसको बोलते हैं? जब मशीन और मैन जहाँ पर एक साथ आमने सामने आ जाते हैं, ठीक है। मशीन है तो जाहिर सी बात है वहाँ पे मैन रहेगा तभी वो मशीन चलेगा, ठीक है। तो उस सिचुएशन में क्या होता है, इंसिडेंट होने का खतरा ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, जो प्रोबेबिलिटी है वो इंक्रीज़ कर जाती है, इसलिए क्या करना है, इसे हमें अवॉइड करना है, ठीक है। मान लीजिए कहीं अगर आपका काम नहीं है तो आपको किसी चलते हुए मशीन के सामने खड़ा नहीं होना है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। So fourth, non compliance to the rule of excavation. Excavation से रिलेटेड जो भी रूल्स हैं उन सभी रूल्स को एक्सकवेशन जॉब परफॉर्म करते हुए हमें फॉलो करना है। Use of cell phones at work floor is prohibited. अगर आप वर्क फ्लोर पर हैं तो वहाँ पर सेलफोन यूज़ नहीं करना है, ठीक है, किसी का कॉल, मैसेज, कुछ भी फोटो वगैरह ये सब भी नहीं करना है। बहुत सारी company में तो सेलफोन्स भी प्रोहिबिटेड रहते हैं, वहाँ पे अलाउ नहीं रहता है कि आप सेलफोन साइड पे लेकर जाएँ, ठीक है, तो वो पहले गेट पे जमा हो जाता है। सिक्स्थ है non compliance to the rule of confined space. Confined space से रिलेटेड जो भी रूल्स हैं उन्हें स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, ठीक है। सेवेंथ है non compliance to the rule of working at height. अगर वर्किंग एट हाइट से रिलेटेड कोई भी नॉन कंप्लायंस मिलता है, ठीक है, तो स्ट्रिक्टली एक्शन लिया जाएगा। नेक्स्ट है non compliance to the rule of hazardous chemicals. Hazardous जहाँ जो केमिकल प्लांट है वहाँ के लिए ये रूल है। नाइन्थ है opening should be properly covered and barricaded. Her company में नीचे जो कई जगह आपने देखा होगा रोड पे ओपनिंग्स रहते हैं, तो वो क्या होना चाहिए, वो प्रॉपरली कवर्ड होने चाहिए, साथ ही साथ क्या होना चाहिए, बैरिकेटेड होना चाहिए, hard barricaded. Okay, tenth, use flotation while working on और नियर वाटर सोर्सेस। अगर कोई वाटर सोर्स के नज़दीक काम कर रहा है या वाटर में काम कर रहा है तो क्या यूज़ करना है, ऑलवेज फ्लोटेशन यूज़ करना है, ठीक है। डायग्राम बगल में दिया हुआ है, आप उसे रेफर कर सकते हैं।
नेक्स्ट है eleven, do not engage yourself in reckless और हैजार्डियस बिहेवियर। रेकलेस मीन्स लापरवाह, ठीक है, बेपरवाह जो बिहेव साइट पे अपनाते हैं वो नहीं करना है, ठीक है। लापरवाही से किसी भी इक्विपमेंट को या किसी भी सामान को यूज़ नहीं करना है और जो आपका बिहेवियर है वो हजार्डियस नहीं होना चाहिए, ठीक है। Do not walk और stand under a suspended load और in swing area of crane. लटके हुए लोड के नीचे कभी भी आपको नहीं जाना है। साथ ही साथ क्रेन का जो स्विंग एरिया है, जो एक सर्कुलर स्विंग एरिया होता है, उसके अंदर में आपको कभी नहीं जाना है। अगर आप जाते हैं तो क्या हो सकता है, आप अपनी जान को गंवा सकते हैं। सो, हम लोग आगे बढ़ते हैं थर्टीन्थ पॉइंट में, obtain authorisation before overriding any safety system. अगर आपका कुछ ऐसा काम है जहाँ पर आपको सेफ्टी को ओवरराइड करना है, मीन्स इग्नोर करना है, अवॉइड करना है, तो उसके लिए आपको प्रॉपर ऑथराइजेशन लेना है, उसके बाद ही आपको वहाँ पर काम करना है। Fourteenth, follow emergency response procedures in the event of an incident. अगर कोई इंसिडेंट होता है तो इमरजेंसी रिस्पॉन्स जो प्रोसीजर्स होता है हर कंपनी का अलग अलग होता है, उसकी ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की जाती है, वो फॉलो करना है। उसे हमें इस इमरजेंसी में ध्यान में रखना है और जो भी सिग्नल सायरन्स हमें गाइडलाइंस दिए जाते हैं वो उस टाइम फॉलो करना है। Fifteenth, only trained and authorised person can operate machine equipment. जो मशीन और इक्विपमेंट है उसे कौन चलाएगा, केवल ट्रेंड एंड ऑथराइज्ड पर्सन ही चला सकते हैं। Working under influence of alcohol और इलीगल ड्रग्स स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड। तो क्या होता है कि देखिएगा कई बार जो ड्राइवर्स होते हैं वो कुछ अल्कोहल या इलीगल ड्रग्स लेते हैं और उनकी हैबिट में ये होता है और वो प्लांट के अंदर इन कर जाते हैं और फिर रोड एक्सीडेंट्स होते हैं और अलग-अलग टाइप के एक्सीडेंट भी होते हैं। तो ये भी एक life saving rules में आता है। Do not bypass और remove the safety devices of machines power tools. इसमें क्या बोल रहा है कि बाईपास नहीं करना है, किसी भी तरह का छेड़छाड़ नहीं होना चाहिए किसी भी मशीन के साथ या पावर टूल्स के साथ। Eighteenth, follow road safety rules, never use mobile while driving and wear seat belt always. Road safety में हम लोग सबसे पहला वायलेशन क्या करते हैं कि हम लोग गाड़ी चलाते हुए मोबाइल का यूज़ करते हैं और सेकंड हम लोग सीट बेल्ट को इग्नोर करते हैं। तो ये दोनों स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। Nineteenth, non fulfilment of conditions essential to ensure safe welding and gas cutting, जिसको हॉट जॉब भी बोलते हैं। जब भी हॉट जॉब परफॉर्म करना हो तो उसकी जो भी रूल्स हैं वो हमें फॉलो करना है, ठीक है। रूल्स आपको कहाँ से मिलेंगे उसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे एक्सकवेशन है उसका लिंक भी दे दूंगा। बहुत सारे टॉपिक का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं कि कन्फाइंड स्पेस का रूल क्या है, वर्क एंड हाइट का रूल क्या है, वेल्डिंग गैस कटिंग का रूल क्या है, ये सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से आप रेफर कर सकते हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन को एक्सेल कर सकते हैं, अपने नॉलेज को एक्सेल कर सकते हैं। So 20, perform hot work at designated place only and conduct gas test before starting of hot job. जब भी हॉट जॉब आपको करना हो तो क्या करना है, हमेशा डेजिग्नेटेड प्लेस पर ही करना है, ठीक है। मीन्स उसके लिए जो पर्टिकुलर स्पेसिफिक जगह बनाया गया वहीं पर आपको करना है। और हॉट जॉब करने से पहले क्या करना है, हमेशा गैस टेस्ट कंडक्ट करना है। 21, prohibition of tampering of locks in positive isolation and verification of isolation before starting of electrical, mechanical और प्रोसेस जॉब।
जो पॉजिटिव आइसोलेशन है उसमें जो लॉक लगा है उसे कभी भी छेड़छाड़ नहीं करना है, खोलने की कोशिश नहीं करना है। और अगर आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या किसी भी तरह का प्रोसेस या ऑपरेशन से रिलेटेड जॉब करने जा रहे हैं तो आपको पॉजिटिव आइसोलेशन इंश्योर करना है, उसके बाद ही वहाँ पर जॉब को परफॉर्म करना है। ओके, सो यहाँ पर टोटल हम लोगों ने 21 life saving rules को देखा है। किसी भी कंपनी में जो set of life saving rules होते हैं वो बनाए जाते हैं, उसे उस कंपनी के हर एम्प्लॉय को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर कोई भी उसे ब्रेक करता है तो उसे कड़ी सज़ा दी जाती है, यहाँ तक कि आपका एम्प्लॉयमेंट भी जा सकता है। ओके, सो कभी भी इसको इग्नोर नहीं करना है, अवॉइड नहीं करना है life saving rules को, ठीक है, क्योंकि नाम से ही आपको पता चला life saving रूल, ये किसी की लाइफ को बचा सकता है, ठीक है, और अगर आप इसे तोड़ते हैं तो लाइफ गंवा भी सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके मोबाइल पर मिले। अगर अभी तक आपने फेसबुक और इंस्टाग्राम SAFETY SKILL पेज को फॉलो नहीं किया उसे तो उसे फॉलो कर ले, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग पोस्ट वहाँ पर रेगुलर पोस्ट किए जाते हैं। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय सुरक्षा, जय हिंद।